स्वास्थ्य में ध्यान की बात जब भी मन में आती है, सबसे ज़्यादा बच्चों की चिंता हमको सताती है। टीकाकरण और हाइजीन, ये दोनों तो बहुत ज़रूरी है, साथ में उचित खान पान भी हो जाए तो फिर कराम आती है। नमस्कार, मैं सीमा बालवृंद में आप सबका स्वागत करती हूँ। हमारा आज का विषय है गर्मियों में बच्चों को होने वाले रोग एवं उसके बचाव, और इसके लिए हमारे आज के एक्सपर्ट हैं शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर संगीता नागराज। नमस्कार मैम,
नमस्कार।
हमारे स्टूडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद सीमा जी।
गर्मियों का समय आ गया है, बहुत सारी चीज़ें चलती रहती हैं, तो क्या कंसर्न है, क्या रोग हो सकते हैं या हमको कहाँ ध्यान रखना चाहिए गर्मी में, क्या स्पेशलिटी है?
जी। जी। अ, गर्मी में बहुत सारी स्पेशलिटी है, बहुत सारी खासियत है। सबसे पहले तो गर्मियों में वातावरण का तापमान, जो कि हमारे प्रदेश में बहुत ही अधिक रहता है, इस तापमान के कारण हमारे शरीर में बहुत सारे परिवर्तन होते हैं।
जी।
सबसे पहला परिवर्तन तो ये होता है कि हमारे शरीर का जो पानी रहता है वो सूख जाता है, हम डिहाइड्रेट हो जाते हैं। जब हमारे शरीर के तापमान से वातावरण का तापमान अधिक होने लगता है तो यह निर्जलन या डिहाइड्रेशन की जो प्रक्रिया है वो बहुत तेज़ी से होने लगती है।
जी।
खास करके 11 बजे से 4 बजे के बीच की जो धूप होती है, उस समय अगर खास करके छोटे बच्चे या बुज़ुर्ग या गर्भवती महिलाएं ये अगर बाहर जाते हैं तो इनका एक्सपोजर बहुत ज़्यादा होता है, बहुत स्पीड से इनके शरीर का पानी सूखता है। पानी सूखने से क्या होता है, एक तो हमारे शरीर का तापमान शूट अप कर जाता है, जिसके कारण हमारे शरीर के अंग, किडनीज हैं, फेफड़े हैं, रक्त है, ये अपना काम सही तरीके से नहीं कर पाते हैं। तेज़ बुखार हो जाता है, सर दर्द हो जाता है, मतली जैसा लगने लगता है और बहुत एक्सट्रीम स्थिति में तो कई बार झटका आ जाता है। बहुत तेज़ बुखार के साथ मरीज़ जो है या व्यक्ति जो है वो बच्चा है वो कोमा में भी जा सकता है। इसलिए गर्मी में हमें तापमान का बहुत अधिक ख्याल रखना चाहिए कि हम कभी भी ऐसे इस तरीके से एक्सपोज ना हो जाएं, खास करके बच्चे।
जी। जी, तो एक तो तापमान हो गया और दूसरा?
आ, जैसे तापमान बढ़ता है वैसे पानी की कमी होने लगती है सारी जगह पे, सारी दुनिया में पानी की कमी होने लगती है।
जी।
तो जो है दूषित पानी भी कई बार हमारे पीने में आ जाता है क्योंकि हमको साफ पानी को एक्सेस नहीं होता है।
जी।
दूषित पानी, दूसरा खाना जल्दी ख़राब होता है। गर्मी के दिनों में बैक्टीरिया बहुत तेज़ी से मरते हैं, उसके कारण खाना, भोज्य पदार्थ जल्दी ख़राब हो जाते हैं। तो ये ख़राब भोजन या दूषित पानी पीने से होने वाले रोग होते हैं, जैसे सामान्य आंत्रशोथ, उल्टी दस्त की बीमारी, पीलिया, टाइफाइड, ये जो पेट के हमारे विकार हैं, रोग हैं, ये बच्चों को बहुत जल्दी पकड़ते हैं।
जी। जी। जी।
तो ये सारे रोग हो सकते हैं। दूसरे होते हैं वायरस जनित।
पिछले सालों में हम एक वायरस से तो जूझ ही रहे हैं।
जी। जी।
इस साल हमने देखा है कि चिकन पॉक्स भी बहुत ज़्यादा बच्चों में आया है।
बहुत ज़्यादा।
सामान्यतया इसका जो ड्यूरेशन रहता है वो फ़रवरी तक ही रहता है, लेकिन इस बार मार्च तक भी हमने चिकन पॉक्स के केसेस देखे हैं और अभी भी कुछ-कुछ आ ही रहे हैं लगातार।
तो ये जो चिकन पॉक्स होता है ये क्यों होता है? और बहुत सारे लोग शायद इसका इलाज भी नहीं करवाते हैं कि वो घर में ठीक करते हैं कुछ, तो क्या है एक्चुअल में चिकन पॉक्स?
जी। चिकन पॉक्स एक वायरस जनित रोग है और मेरे ख्याल से पिछले सालों में जब हमने कोविड से सामना किया है तो सभी लोग वायरस की जो हाँ परिभाषा भी समझ गए हैं और ये कितने खतरनाक हो सकते हैं ये भी समझ गए हैं।
जी। परिभाषा थोड़ी सी समझने लगे।
उसी प्रकार से चिकन पॉक्स भी एक वायरस जनित रोग है। इसका बचाव भी संभव है टीकाकरण से और इसका इलाज भी बहुत अच्छी तरीके से हो सकता है।
जी।
तो इसको हम देवी प्रकोप मान के घर में ही ठीक करने की कोशिश ना करें।
जी।
आपके नज़दीक में जो भी स्वास्थ्य केंद्र है, आपके जो भी चिकित्सक हैं, उनकी सलाह से इसको हम ठीक कर सकते जी।
ठीक कर सकते हैं। तो अ, मैम ये देखा गया है कि जो इसका टीका लग जाता है उनको भी कई बार डबल हो जाता है टीका लगने के बाद भी, ऐसा क्यों?
जी।
तो फिर क्यों लगवाएँ टीका?
ये बहुत ही अच्छा सवाल आपने पूछा है कि क्यों लगवाएँ टीका। देखिए, चिकन पॉक्स जो बीमारी है उसके बहुत सारे गंभीरताएँ होती हैं, बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस रहते हैं। हमारे शरीर के इंटरनल ऑर्गन्स पे वो बहुत ख़राब प्रभाव डालता है।
जी।
किडनीज़ में प्रॉब्लम हो सकती है, ब्रेन में प्रॉब्लम हो सकती है। अगर गर्भवती माता को ये बीमारी हो जाती है तो आने वाले शिशु को प्रॉब्लम्स हो सकती हैं।
जी हाँ।
नवजात शिशु अगर डिलीवरी के दौरान माता को चिकन पॉक्स है तो नवजात शिशु इसका शिकार हो सकता है। और सबसे जिन कॉम्प्लिकेशंस से हम डरते हैं वो ब्रेन में होने वाले कॉम्प्लिकेशंस से हैं, क्योंकि वो स्थायी प्रभाव हो जाता है, सारी ज़िंदगी आपको उन कॉम्प्लिकेशंस के साथ जीना पड़ता है।
जी।
तो टीकाकरण हमको इन गंभीरताओं से निजात दिलाता है, सबसे पहली बात।
जी।
दूसरी बात ये होता है कि अगर बीमारी हो भी रही है तो वो उतनी सीवियर, उतनी गंभीर नहीं होती है जितनी कि एक नॉन इम्यूनाइज्ड बच्चे में होगी।
जितने कि बिना टीके थे। जी।
इसके लिए टीकाकरण हमको अपने चिकित्सक की सलाह से जैसे आवश्यक हो, खास करके जो बच्चे इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़ हैं या जिनकी कोई गंभीर बीमारियों की दवाइयाँ चलती हैं, उन बच्चों को, इवन बुज़ुर्गों को भी ये टीकाकरण ज़रूर करवाना चाहिए।
जी। लेकिन ये जो ऑप्शनल होता है ये तो कंपलसरी नहीं है चिकन पॉक्स का टीका, और काफ़ी महँगा भी होता है, तो कैसे करेंगे?
जी। जी, बिल्कुल सही कहा आपने।
बहुत सारे लोगों के लिए ये बड़ा खर्चा हो जाता है।
जी हाँ, तो इसमें आपने ये बहुत अच्छा पॉइंट एक उठाया है कि खर्चा बहुत हो जाता है। देखिए, हम भविष्य के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं, बचत करते हैं, है ना?
जी।
इसको इस तरीके से समझिए कि हम बच्चे के भविष्य के लिए एक इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। हम बच्चे के बर्थडे पे स्पेंड करते हैं, दूसरी चीज़ों पे स्पेंड करते हैं, बाहर जाके हम खाना खाने पे खर्चा करते हैं।
जी।
वो खर्चों में अगर हम थोड़ा-सा इसके लिए एक निकालते जाएँ, आपको कौन सा रोज़-रोज़ वैक्सीनेशन करवाना है, एक ही बार तो करवाना है आपको वैक्सीनेशन, तो उतना हम
जी। जी।
करवा लूँ जी, करवा सकते हैं।
बचत करके करवा सकते हैं। जी, इतना भी महँगा नहीं है कि एक आम आदमी बचत करके उसको ना करा सके।
<laughs> कि ना करवा सके। जी। अच्छा जैसे ये फ्लू के भी क्या वैक्सीनेशंस होते हैं?
जी हाँ, फ्लू के वैक्सीनेशंस होते हैं, वो 6 मंथ्स के एज से ऑनवर्ड्स शुरू होते हैं लगाना और इनको सालाना लगवाना होता है। फ्लू के वैक्सीन्स को, ये स्थायी नहीं रहते। जैसे चिकन पॉक्स का वैक्सीन आपने लगाया तो 20-25 साल आपको देखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये वैक्सीनेशन आपको सालाना करवाना होते हैं।
जी। लेकिन इसको हर साल हमको क्यों करवाना होता है वैक्सीन को?
इसके 2 कारण हैं। एक कारण तो ये है कि जैसे मैंने कहा कि चिकन पॉक्स का वैक्सीन लगाने के बाद आपको 20 साल देखना नहीं, क्योंकि उसके कारण जो हमारे शरीर में इम्यूनिटी पैदा होती है वो स्थायी रहती है, वो काफ़ी लंबे समय तक लास्ट करती है।
जी।
फ्लू वैक्सीन के साथ ऐसा इसलिए नहीं है क्योंकि ये वैक्सीन, ये जो वायरस है, ये हर साल अपना रूप बदलता है।
जी।
जैसे हमने कोविड के साथ भी देखा था कि वो थोड़े-थोड़े समय में नए-नए स्ट्रेन आते जाते हैं, उसी तरह ये फ्लू का जो वायरस है ये भी अपना स्ट्रेन जो है वो हर 6 महीने में बदलता रहता है।
जी। जी। बदलता है।
तो जो टीका आता है फ्लू का जो बनता है वो उसको ध्यान में रखते हुए कि भविष्य में आप कौन सा वेरिएंट आने वाला है, उसको ध्यान में रखते हुए हर 6 महीने में वैक्सीन तैयार होता है। तो इसलिए, और जो एक बार आप वैक्सीन देते हैं उसकी इम्यूनिटी आपको 1 साल 11 महीने तक रहती है, तो इसलिए हमको इसको सालाना देना पड़ता है।
जी। इसको स ये तो आपने एक बहुत नई बात बताई जो कि नॉर्मली लोगों को नहीं रहता है कि एक 14-15 इयर्स में वैक्सीनेशन हो गया तो उसके बाद क्यों करवाएँ, सोचता भी नहीं आदमी कि फिर से वैक्सीनेशन करवाना है।
जी। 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 बिल्कुल सही कहा आपने, क्योंकि देखिए हर जो टीका है, हर रोग का जिसका भी जो टीका है, उसकी इम्यूनिटी जो जनरेट होती है शरीर के अंदर, उसकी लास्टिंग अलग-अलग रहती है। वो अलग-अलग समय तक आपके शरीर में वो इम्यूनिटी बनी रहती है। और जो बूस्टर डोजेज हम लोग लगवाते हैं वो इसीलिए लगवाते हैं ताकि जो आपकी इम्यूनिटी है उसको एक बूस्ट मिल जाए, उसको एक उछाल मिल जाए और वो अपना स्तर बना के रख सके।
उसमें जी, जब हम लोग वायरस की बात ही कर रहे हैं तो एक ये जो बहुत बड़ा वायरस है कोविड वायरस, तो अभी लेटेस्ट में आज के डेट में क्या हमको कोविड से प्रिकॉशंस की ज़रूरत है?
जी। जी। जी हाँ, बिल्कुल कोविड से प्रिकॉशंस की हमको ज़रूरत है, क्योंकि अब ये जो वायरस हमारे समाज में आ गया है, ये आ गया है, ऐसा लगता है अभी कि ये स्थायी रूप से कुछ न कुछ फॉर्म में किसी न किसी वेरिएंट के रूप में यहाँ रहेगा और अभी केसेस भी लगातार बढ़ते जा रहे हैं।
जी।
तो देखिए व्यक्तिगत स्वच्छता तो हमेशा ही इंसान को बना के रखना चाहिए। हाथ धोने की आदत कोई बुरी आदत नहीं है। आप कुछ भी अ, करते हैं उसके बाद अगर खाना खाने के पहले या बच्चे को खिलाने के पहले आप अगर अपने हाथ साबुन से धोते हैं तो इसमें क्या परेशानी है?
जी।
कोई परेशानी नहीं है।
बिल्कुल सही बात है, जी।
जब आप भीड़-भाड़ की जगह में जाते हैं तो आप मास्क पहनते हैं तो आप सिर्फ कोविड से ही नहीं, आप बहुत सारे और भी रोगों से बचते हैं, बच सकते हैं।
बच सकते हैं, जी।
तो ये दोनों आदतें सिंपल आदतें हैं, कुछ इसमें बहुत बड़ा भारी महान नहीं है, लेकिन ये अगर हम फॉलो करें तो हम सिर्फ कोविड से ही नहीं, बहुत सारी और भी बीमारियों से बच सकते हैं।
जी। बहुत सारी जी।
अच्छा, जैसे हम चिकन पॉक्स की बात कर रहे थे, तो चिकन पॉक्स में लोग जो बोलते हैं कि घर में ही रहना चाहिए या इस तरह की क्या प्रिकॉशंस करनी चाहिए?
जी। बिल्कुल, आपने बहुत ही अच्छा सवाल ये पूछा है क्योंकि हम लोग ये देखते हैं कि बुखार अगर उतर गया है बच्चे का, तो बच्चा पूरे सब जगह जाता है, स्कूल भी चले जाता है, खेलने भी चले जाता है दोस्तों के साथ। ये बिल्कुल गलत है। चिकन पॉक्स का जो इन्फेक्टिव पीरियड रहता है, वो 48 घंटे से लेके 7 दिन तक रहता है, दाने आने के बाद। तो तो जब तक दानों के सूखने नहीं लग जाते, जब तक उनके ऊपर पपड़ी नहीं आने लग जाती, तब तक वो बच्चा दूसरे बच्चों को संक्रमित कर सकता है।
जी।
जैसे हम पिछले दिनों में सीखे हैं कि आइसोलेशन में रहने से या बच्चे को अकेला एक जगह स्थिर कर देने से बच्चे को या किसी भी मरीज़ को वो दूसरे लोगों को संक्रमित नहीं कर पाता है, दूसरे लोगों को इन्फेक्ट नहीं कर पाता है।
जी।
तो ये प्रिकॉशन चिकन पॉक्स में भी लेना बहुत ज़रूरी है। परिवार के दूसरे सदस्यों को और बड़ों को भी चिकन पॉक्स हो सकता है और chicken pox basically childhood disease है, बच्चों की बीमारी है।
जी।
तो बच्चों को वो इतना ज़्यादा परेशान नहीं करता है जितना बड़ों को करता है।
बड़ों को करता है।
अगर किसी वयस्क व्यक्ति को चिकन पॉक्स हो जाता है तो उसके लिए बहुत तकलीफदेह और बहुत गंभीरता वाली बीमारी हो जाती है ये।
जी।
तो इसलिए बच्चे को भी आइसोलेट करना बहुत ज़रूरी है चिकन पॉक्स में, घर के अंदर रखना ज़रूरी है।
जब आप आइसोलेशन की बात कर रहे हैं तो चिकन पॉक्स के लिए भी आइसोलेशन चाहिए, दूसरी बीमारियों के लिए भी आइसोलेशन चाहिए, ऊपर से अभी गर्मी का मौसम है, बच्चों की छुट्टियाँ चल रही है, तो ये जो आइसोलेशन वाला शब्द है ना, थोड़ा ज़्यादा खतरनाक सा हो जाता है।
जी। जी।
बच्चों को कैसे आइसोलेशन में रखा जाए अगर किसी को हो गया घर में, तो जो बाकी बच्चे उनको भी बचाना ज़रूरी है, तो सही तरीके से उन बच्चों का भी आइसोलेशन हो रहा है जो बच रहे हैं, और उनको घर में रखना बहुत टेढ़ी खीर है।
जी। जी। बिल्कुल सही बात। जी।
तो क्या कर सकते हैं? ऊपर से मोबाइल।
हाँ जी, बहुत ही आपने अम, आज का सामयिक प्रश्न उठाया है। मोबाइल एक ऐसा अ, बहुत अच्छा टेक्नोलॉजी का वो डेवलपमेंट है, लेकिन वो हमारे बच्चों के लिए थोड़ा-सा समस्या का कारण बन जाता है।
जी। जी।
देखिए, जैसे आपने कहा इसमें 2 चीज़ें, 2 सवाल हैं आपके सवाल में। एक तो ये है कि बीमार बच्चे को कैसे कन्फाइन या कैसे आइसोलेट किया जाए और एक है कि नॉर्मल बच्चों को कैसे आइसोलेट किया जाए।
जी। नॉर्मल बच्चों को कैसे रखा जाए?
देखिए, बीमार बच्चे को तो हम ज़्यादा कुछ नहीं उसको समझा के, उसके टाइम पास के दूसरे ज़रिए ला के, क्योंकि उसके तो सभी चीज़ों पे रिस्ट्रिक्शन है, वो तो हाँ, खाने-पीने से लेके हर चीज़ पे वो बीमार भी है, उसकी तबीयत भी अच्छी नहीं है, फ़ीवर भी आ रहा है, बहुत तेज़ दानों में उसको खुजली भी हो रही है, उसके बाद आप उसको उसके दोस्तों से भी मिलने नहीं दोगे, तो ज़ाहिर-सी बात है बहुत इरिटेट होगा।
खाने पीने से लेके हर चीज़ पे। जी, इरिटेट तो बच्चा होगा, हाँ।
तो इस समय जो उसके केयर टेकर्स हैं, माता-पिता हैं, उनको बहुत ही धीरज के साथ, बहुत पेशेंस के साथ, उसके साथ पूरा प्रिकॉशन लेते हुए हैंड वॉश, मास्क, उसके कपड़ों को हम ज़्यादा टच ना करें, ये ध्यान देते हुए उसके साथ में आपको थोड़ा-सा डिस्टेंस मेंटेन करके, लेकिन उसको उसके मनोरंजन का आपको पूरा साधन ध्यान रखना पड़ेगा।
जी। ध्यान रखना पड़ेगा।
और उसके खान-पान की तरफ भी कि उसको पौष्टिक खाना मिले, उसको एकदम ऐसा कई बार ऐसा होता है कि ये देवी प्रकोप है, इसमें मसाला नहीं देना है, मिर्च नहीं देना है।
जी। हाँ, इसमें मसाले नहीं देते हैं, छौंक नहीं देते हैं, बहुत सारा कुछ होता है।
हाँ जी। जी, तो ये ऐसे बहुत सारे लोग भ्रांतियाँ पालते हैं, लेकिन ये सब सही नहीं है।
जी।
बीमारी की स्थिति में तो बच्चे को पौष्टिक खाना देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसकी रिकवरी के लिए भी और बीमारी ठीक होने के लिए भी। तो उनको सामान्य भोजन अपन दे सकते हैं, जो नॉर्मल घर में बनता है वो।
जी।
फ्रेश खाना होना चाहिए, पानी साफ़ होना चाहिए, पीने का पोर्टेबल वाटर होना चाहिए, ये हम ध्यान रखें। जो मौसमी फल हैं अ, पानीदार फल जिनको हम कहते हैं, खीरा है, तरबूज़, खरबूज़ हैं, ये सब पानीदार फल होते हैं, ये सारे कुछ वो बच्चा खा सकता है और उसके खाने में प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा होना चाहिए।
जी। ज़्यादा होनी चाहिए, हाँ।
तो सोयाबीन है, खजूर है, सत्तू है, दालें हैं, सारे प्रकार की स्प्राउट्स हैं, ये सारे उसके खाने में किसी न किसी तरीके से हमको शामिल करना चाहिए।
सत्तू है अभी के हाँ।
बच्चे बहुत चूज़ी होते हैं, बहुत फसी होते हैं खाने के मामले में, लेकिन उनकी अ, पसंद को ध्यान में रखते हुए हमको थोड़ा-सा दिमाग लगा के खाने की चीज़ें तैयार करना होगी।
जी लेकिन उनको देना पड़ेगा। जी।
लेकिन उनके उनके पूरे अ, खाने-पीने का और उनके मनोरंजन का हमको पूरा-पूरा ध्यान रखना होगा। व्यक्तिगत सफाई का ध्यान रखना होगा। दिन में 2 बार अगर नहला सकते हैं चिकन पॉक्स वाले बच्चे को तो बहुत ही अच्छा है।
अच्छा, चिकन पॉक्स में तो बहुत सारे लोग नहलाते नहीं हैं 8-10 दिन तक, जब तक वो कंप्लीट नहीं हो जाता, तो क्या नहलाना चाहिए?
जी हाँ, जी। जी, जी, बिल्कुल नहलाना चाहिए क्योंकि चिकन पॉक्स के दानों में से जो फ्लूइड निकलता है, जो रस निकलता है, वो बहुत ही ज़्यादा संक्रामक होता है, बहुत इन्फेक्टिव होता है। तो वो अगर आपके शरीर पे जगह-जगह लगा रहेगा तो उसमें सेकेंडरी इन्फेक्शन होने के भी चांसेस रहते हैं। तो आपको उसको पूरा क्लीन करना बहुत ज़रूरी है।
ये तो बहुत गंभीर बात है जो कि लोगों को पता नहीं होती है।
जी। जी, जी, तो इसलिए अगर 2 समय नहला सकते हैं तो बहुत अच्छा, नहीं तो कम से कम रोज़ाना 1 बार तो नहलाना ही चाहिए बच्चे को।
जी। एक बार नहीं, जी। अच्छा मैम, ये आ, हमारी वायरस वाली तो बहुत सारी बातें हो गई।
जी।
अब जो गर्मियों में तापमान से जो होने वाली है उसमें सबसे बड़ा कंसर्न क्या है? कितनी सारी डायरिया है, जॉन्डिस है, तो सबसे बड़ा कंसर्न क्या है?
जी। जी। अ, ये सारे ही बड़े कंसर्न हैं, पेट के रोग जितने भी होते हैं अ, संक्रामक संक्रमित खाने की वजह से या दूषित पानी की वजह से, पोर्टेबल वाटर नहीं है, कोई भी पानी पी लिया। फिर आपने देखा होगा जैसे आप अपन ने शुरू में बात की कि जो नॉर्मल बच्चे हैं, छुट्टियाँ चल रही हैं, उनको घर के अंदर रोकना कितना मुश्किल है कि धूप में मत जाओ।
जी।
अंदर बच्चा करे भी तो क्या करे, फिर शाम को उनकी डिमांड शुरू हो जाती है, हमको ये खाना है, हमको वो खाना है, बाहर जाना है।
जी, हाँ।
तो हमको सबसे पहले सबसे जो ज़रूरी चीज़ है जिसका ध्यान रखना है, वो है स्वच्छता।
इम्पोर्टेंट चीज़ है।
आप कहीं से भी बच्चे को खाने के लिए कुछ भी अगर देते हैं तो आप ये इंश्योर करिए, ये ध्यान रखिए कि जिस सोर्स से भी आप खाना ला रहे हैं, जिस सोर्स से भी आप पीने का पानी ले रहे हैं, वो अ, सुरक्षित है या नहीं, साफ़-सुथरा है कि नहीं, कहीं उसमें कोई अ, बासी खाना या ख़राब खाना इन्वॉल्व तो नहीं है, वो ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है।
जी। साफ़ हो जी। जी।
घर में भी आप खाना बनाते हैं तो उसको हमेशा कवर करके रखिए, पीने के पानी को कवर करके रखिए, ढाँक कर रखिए उसको, उसके अंदर कोई भी गर्मियों में मक्खियाँ और ये सब भी बहुत हो जाते हैं, मच्छर भी हो जाते हैं, तो ये सबसे हमको खाने-पीने की चीज़ों को छोटे-छोटे वाले हाँ, बहुत सारे इंसेक्ट्स भी बहुत सारे अलग-अलग किस्म के आ जाते हैं, तो उन सबसे भी क्योंकि वो ख- गंदगी को ट्रांसफ़र करते हैं खाने पे, इसलिए हमको खाने को कवर करके रखना बहुत ज़रूरी है।
जी, गर्मियाँ तो हाँ। फ्लाइज़ भी वो छोटे-छोटे फ्लाइज़ बहुत सारे होते हैं। हाँ जी।
बच्चों को भी ये आदत डालिए कि खाना खाने के पहले आपको हाथ धोना बिल्कुल ज़रूरी है।
जी।
और बाहर अगर खेलने जा रहे हैं तो पानी पीकर ही निकलें बच्चे घर से बाहर, उनके साथ में वाटर बॉटल दीजिए जिससे वो थोड़ा-थोड़ा करके पानी पीते रहें, ताकि इवन कभी-कभी हम देखते हैं कि शाम को भी बहुत गर्म होता है।
पानी पीते रहें, जी। जी, वो तो हो हाँ।
तो उस समय भी डिहाइड्रेशन बच्चों को हो सकता है, तो उनके साथ पानी हमेशा वो साथ में लेकर जाएँ और थोड़ा-थोड़ा घूँट-घूँट करके, एक साथ खूब सारा नहीं पीना है, थोड़ा-थोड़ा, थोड़ा-थोड़ा करके पानी लगातार वो लेते रहें, ये हमको ध्यान रखने की ज़रूरत है।
जी। लगा पीते रहें।
और थोड़ा-सा भी अगर हमको संदेह लगता है कि नहीं ये रोड साइड पे मिल रहा है, ये खुले में बिक रहा है जी।
हाँ, अभी आज की डेट में जो अ, गर्मियाँ हैं तो गन्ना रस हो गया और वो चुस्की और बर्फ़ का गोला जो कि बहुत फ़ैसिनेटिंग होता है, हर कोई उसकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाता है, तो कैसे करें उसके लिए?
जी। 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 जी, जी, जी। जी, बहुत आपने ये अ, सही अ, सवाल पूछा है। एक तो जो वेंडर्स इनको बेचते हैं वो इसकी सफाई का ध्यान रख रहे हैं कि नहीं, ये हमको देखना पड़ेगा। अगर वो नहीं रख रहे हैं तो उनको हमको करेक्ट करना पड़ेगा और बच्चों को समझाना पड़ेगा कि ये साफ़ नहीं है, सुरक्षित नहीं है, इसको हमको नहीं खाना है। उसका ऑप्शन हमको घर में बना के उनको देना पड़ेगा। दूसरा, जो कलर्स इसमें डलते हैं, जो भी इतने वो जो अट्रैक्टिव, इतने जो फ़ैसिनेटिंग आपको लगते हैं कलर के कारण, मल्टीपल कलर्स, वो कलर्स कितने खतरनाक केमिकल्स हैं ये हमको थोड़ा-सा देखना चाहिए, क्योंकि कई बार उसमें एडिबल कलर्स नहीं डलते हैं।
जी। हाँ, वो मल्टीपल कलर्स डलते हैं, हाँ।
कमर्शियल यूज़ के लिए जो चीज़ें बनती हैं उसमें थोड़े केमिकल वाले कलर्स भी डल जाते हैं, तो हमको ये भी देखना पड़ेगा कि ये केमिकल्स वाले कलर तो नहीं हैं जो हमारे बच्चे के शरीर को नुकसान पहुंचा सकते हैं।
हाँ।
ये सारी चीज़ों का पेरेंट्स को बहुत ध्यान रखना है। तो इसके लिए मदर्स ऐसा कर सकती हैं कि जैसे एक मोहल्ले में या एक कॉलोनी में रहते हैं, बहुत सारे बच्चे हैं, तो बारी-बारी से एक मदर जो है, एक माता जो है, वो डे डिसाइड कर ले कि आज के दिन मैं सारे बच्चों का ख्याल रखूँगी।
हुँ, हुँ, हुँ।
वो अपने तरीके से सब ग्रुप एक्टिविटीज़ बच्चे को कराए, घर में गेम्स खेल सकते हैं, क्योंकि ड्राइंग पेंटिंग करके भी बच्चे बोर हो जाते हैं, कितना ड्राइंग पेंटिंग करेंगे, और अकेले बैठे-बैठे बच्चा बोर हो जाएगा, फिर वो मोबाइल में जाएगा ही जाएगा, जिसको कि आप चाहते हैं कि वो नहीं देखे मोबाइल ज़्यादा ज़्यादा उसमें इन्वॉल्व नहीं हो, क्योंकि उससे उसके दुष्परिणाम अलग हैं।
जी। बोर हो जाते हैं, कितना ड्राइंग पेंटिंग करेंगे? जी।
तो फिर हमको ग्रुप एक्टिविटीज़ की तरफ जाना पड़ेगा। 4-5 बच्चे मिलके आपस में ऐसे ही बहुत खेल लेते हैं, और अगर थोड़ा-सा उनके ऊपर सुपरविज़न रहे, कोई मदर उनका ध्यान दे सकती है अगर, तो वो बहुत सारे उनके साथ क्रिएटिव एक्टिविटीज़ करवा सकती है।
जी।
इसके लिए कोई बहुत हमको पैसा खर्चा नहीं करना होता है, सिर्फ अपना माने आपकी इच्छा होनी चाहिए और टाइम देना।
टाइम देना रहता है, थोड़ी-सी क्रिएटिविटी की ज़रूरत होती है।
जी हाँ, तो जैसे आजकल सारी बहुत सारी वर्किंग मदर्स भी रहती हैं जिनके पास इतना समय नहीं होता है, तो अगर हम आजकल तो व्हाट्सएप पे स्कूल के और इसके उसके सब चीज़ के ग्रुप होते हैं।
जी।
ऐसे हम अगर कॉलोनी का एक ग्रुप बना लें और टर्न बाय टर्न एक मदर या दो मदर उसको करते जाएँ तो सारों के ऊपर लोड भी नहीं पड़ता है और बच्चे भी इन्वॉल्व रहते हैं, बच्चे भी खुश रहते हैं।
जी। इन्वॉल्व हो जाते हैं, खुश रहेंगे।
तो आपकी गर्मी की छुट्टियाँ बहुत अच्छे से हो सकती हैं।
जी। जी। तो अ, मैम जैसे ये टाइफाइड हो गया, लू हो गया जो कि अ, पेट के कारण हो रहा है, क्या इनके भी वैक्सीन्स होते हैं क्या?
जी। जी हाँ, टाइफाइड का भी ऑप्शनल वैक्सीन होता है जो कि उपलब्ध रहता है।
जी।
लू से तो आपको बचना ही पड़ेगा। लू के लिए कोई हम <laughs> हाँ, ये ये एक सवाल है कि 11 से 4 के बीच की जो धूप रहती है वो सबसे अ, खतरनाक धूप रहती है, जिस समय इवेपोरेशन बहुत तेज़ी से होता है।
कैसे बचें? जी।
तो उस समय कोशिश करें कि हम ना निकलें घर से बाहर। मान लीजिए उस समय आपको कोई मजबूरी आ गई है, बच्चे को लेकर ही जाना पड़ रहा है, आपको खुद को निकलना पड़ रहा है, तो ध्यान रखिए कि हल्के रंग के सूती कपड़े पहने जिससे कि लाइट रिफ्लेक्ट हो सके और पूरे फुल कवर रहें, हाथ पैर सिर स्कार्फ बांध के सब कुछ, अम, काले चश्मे पहन के निकलें और पानी अ, पीकर निकलें, खाना खाकर निकलें, खाली पेट घर से बाहर ना निकलें ताकि आपको शरीर में शुगर की कमी ना हो जाए।
जी। जी।
खाना पीना खाकर निकलें, साथ में पानी की बॉटल कैरी करें और थोड़ी-थोड़ी देर में थोड़ा-थोड़ा पानी पीते रहें।
जी।
और अगर आपको थोड़ा-सा भी लग रहा है कि आपको अ, अच्छा नहीं लग रहा है, आपको उल्टी जैसा लग रहा है या आपको धूप सहन नहीं हो रही है, तो कोई भी थोड़ा-सा मीठा चीज़, मिश्री, गुड़ कुछ भी थोड़ा-सा खा के पानी पी लें और तुरंत देखें कि जहाँ पर भी छाँव अवेलेबल है वहाँ पर थोड़ी देर जाके रेस्ट करें।
जी। जी। अच्छा मैम एक चीज़ बताइए कि वो अ, लाइन कब डिसाइड करें जब हमको डॉक्टर के पास जाना है?
लू के लिए।
किसी भी चीज़ के लिए जैसे प जितनी भी बीमारियाँ हैं, चाहे टाइफाइड है, चाहे लू है, चाहे जॉन्डिस है, तो आदमी कैसे डिसाइड करे कि अब मेरे को डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत है?
जी। अ, मेरा ये कहना है कि जब आपके आसपास इतनी सारी चिकित्सा सुविधा उपलब्ध है, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र हैं, कम्युनिटी सेंटर्स हैं, सब कुछ सारी प्रकार की चिकित्सा सुविधा उपलब्ध है, तो आपको घर में कुछ चीज़ करने की ज़रूरत ही क्या है? आप पहले से ही क्यों नहीं चिकित्सक की सलाह लेके सारी चीज़ें समझ लेते कि हमको क्या-क्या करना है। वो खुद आपको डेंजर साइंस एक्सप्लेन कर देंगे कि इस सिचुएशन के बाद आपको वापस आना है।
जी।
तो हम शुरू से ही अगर सलाह के साथ रहें तो वो हमारे बच्चे के लिए बहुत ही अच्छा होगा। हम वेट क्यों करें कि जब ये प्रॉब्लम आके खड़ी हो जाएगी तब हम भागेंगे, वैसा क्यों करें?
बड़ी जी, सही बात है एकदम। मतलब अगर फ़ीवर वगैरह हो रहा है, बुखार हो रहा है तो तुरंत डॉक्टर के पास कम से कम दिखा लेना चाहिए।
जी। हाँ। दिखा लेना चाहिए। आप तुरंत के लिए रात का समय है या आप ऐसे समय हैं जब आप नहीं जा सकते तो ठीक है, आप पैरासिटामोल की खुराक सबके पास होती है आजकल घर में, तो वो आप दे सकते हैं। लेकिन जो नेक्स्ट आपके पास तुरंत अवेलेबल अपॉर्चुनिटी है उसमें आप जाके चिकित्सक की सलाह ज़रूर ले लें।
जी। उसमें आप डॉक्टर के पास जी। अच्छा अ, मैम चलते-चलते अगर आप 2-3 लाइन में कोई टिप्स देना चाहें तो क्या देंगे?
अ, इसमें 2-3 लाइन में टिप्स देना तो बहुत <laughs> मुश्किल है, लेकिन
1 लाइन में दे दीजिए।
<laughs> व्यक्तिगत स्वच्छता और अच्छा खान-पान, स्वस्थ, सुरक्षित, स्वच्छ खान-पान की तरफ ध्यान दें और पानी पीते रहें।
जी।
Thank you Sangeeta ji, हमारे आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। या आ, हमारी हेल्थ और बच्चों की हेल्थ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हम लाइफ को तभी एंजॉय कर पाएंगे जब हमारी हेल्थ अच्छी होगी।
धन्यवाद सीमा जी।
हेल्थ अच्छी नहीं होगी तो हमारे पास कुछ भी रहे, हम लोग लाइफ को एंजॉय नहीं कर पाएंगे। और एक बार एक देश में सारे लोग हेल्दी थे, तो आजू बाजू वाले जो है ना उनको दिक्कत हो गई थी, उन लोग उस देश पे कब्जा नहीं कर पा रहे थे क्योंकि हर आदमी हेल्दी था। तो उनको क्या करना पड़ा कि उस देश को तोड़ने के लिए, वीक करने के लिए जर्म्स डालने पड़े, वायरस डालने पड़े कि वीक होगा तो फिर हम लोग इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो हम लोग अपनी हेल्थ का ध्यान खुद रख सकते हैं, चाहे कोई भी कुछ भी करे, तो we should take care of our health. And नमस्कार।